देश में इस समय ग्यानवापी परिसर में मौझूद मस्जिद को लेकर चर्चाएं जोरो पर हैं। आप इसे सयोग ही कह सकते हैं कि जिस दिन ग्यानवापी मस्जिद के वजू खाने में शिवलिंग प्रकट हुआ। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को बाल गोपाल स्वरूप भगवान कृष्ण की प्रतीमा भेट की थी। दूसरी बार नौइडा इंटरनेशनल एरपोर्ट के शिलान्यास के मौके पर भी सीम योगी ने पीम मोधी को भगवान श्री कृष्ण की मूर्ती भेट की थी। जानकारी के लिए आपको बता दे की ज्यानवापी परिसर में शिवलिंग मिलने के बाद अब मतुरा के शाही ईदगा मस्जिद को लेकर भी नई याचिका दायर की गई है। इस याचिका में मांग की गई है कि ततकाल रूप से शाही ईदगा मस्जिद को सील कर दिया जाए, जिससे शाही ईदगा मस्जिद में मौजूद उन सबूतों को नश्ट ना किया जा सके, जो ये साबित कर सकते हैं कि जिस जगह मस्जिद बनी है, वो ही असली कृष्ण जन भूमी है, आपको याद ही होगा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाथ ने कुछ महीनों पहले अगली कार सेवा की बात की थी, सीम योगी का वो बयान सुनने के बाद मतुरा में खुशी की लहर दोड़ गई थी, आप देखना अगली कार सेवा जब होगी, तब गोली नहीं चलेगी, तब राम भक्तों पर खुष्न भक्तों पर फुस्पों की वर्सा होगी.